आज हम बनाने जा रहे हैं इंस्टेंट khaman dhokla, जो कि बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और स्पॉन्जी बनेगा। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बन जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं khaman dhokla बनाना। सबसे पहले हम एक बाउल में डेढ़ बाउल बेसन छान के ले लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक, आधे चम्मच से भी कम हल्दी, एक चम्मच शक्कर। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका थिक पेस्ट रेडी कर लेंगे। ये हमें इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करना है ताकि इसमें लम्स भी ना बने और बहुत ज़्यादा लिक्विड भी ना हो जाए। ये हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी। इसके बाद हम इसे दो से तीन मिनट तक फेंटेंगे, इससे ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नींबू का रस। इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, अच्छे से फेंटेंगे तो काफ़ी फ्लफ़ी हो जाएगा ये। इसे हम पंद्रह मिनट्स के लिए कवर करके रख देंगे। पंद्रह मिनट्स के बाद इसे हम फिर से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। अब इसमें हम एक सैचेट इनो ऐड कर देंगे। ये पाँच ग्राम का पैकेट है। ये मैंने एक इनो का पैकेट इसमें ऐड कर लिया है। ये फाइव ग्राम्स वाला पैकेट है। इसे मिक्स कर लेंगे। इनो बिल्कुल लास्ट टाइम पे ही ऐड करना है। देखिए, इससे ये मिक्सचर बिल्कुल क्रीमी हो जाएगा। अब हम एक dhokla की ट्रे को हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि डीमोल्ड इजीली हो जाए और इसमें ये बैटर हम डाल देंगे।
अब हमने ये पॉट में पानी पहले से ही प्री हीट करके रखा है। इसमें मैंने लगभग डेढ़ ग्लास पानी डाल के रखा है। अगर आपके पास ढोकला मेकर नहीं है तो आप कढ़ाई में भी इसे इजीली बना सकते हैं। अब हम इसे इस तरह से कवर करके लो फ्लेम पे ट्वेंटी मिनट्स के लिए पकने देंगे। ट्वेंटी मिनट्स हो चुके हैं, हम अभी इसे खोल के देख रहे हैं। देखिए टूथपिक से चेक कर रहे हैं हम और टूथपिक बिल्कुल क्लियर I है। ये हमारा ढोकला बिल्कुल बनके तैयार है। ये ठंडा हो जाने के बाद डीमोल्ड करना है। इस तरह से साइड्स क्लियर करके हम इसे डीमोल्ड करेंगे। ये बिल्कुल इजीली निकल आएगा। ये देखिए बढ़िया सा हमारा khaman dhokla बनके तैयार है। अब हम इसके ऊपर तड़का लगाएंगे। उसके लिए एक पैन में टू स्पून ऑयल ले लिया है, वन स्पून राई, कड़ी पत्ता और हरी मिर्च। आप हरी मिर्च चॉप करके भी डाल सकते हैं। ये जब चिटकने लगे इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड कर लेंगे और उसमें वन स्पून शुगर ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। ये अच्छे से पूरे khaman dhokla पे मैंने ये स्प्रेड कर दिया है। अब इसके ऊपर मैं कोकोनट बूरा छिड़क रही हूँ। ये ऑप्शनल है लेकिन अच्छा लगता है, इसलिए मैं इसमें ये ऐड करती हूँ। अब हम इसे कट करेंगे। चाकू पे थोड़ा सा ऑयल लगा के फिर कट करें, अच्छे पीसेस होते हैं। थोड़े से हरा धनिया ऐड कर देंगे। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है हमारा khaman dhokla, बहुत ही बढ़िया बना है। ये देखिए एकदम स्पॉन्जी और एकदम जालीदार, देखिए एकदम मस्त रेडीमेड जैसे, और उतना ही सॉफ्ट और टेस्टी। आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे भी बताइए कैसा लगा।